नमस्कार, मैं निकिता और आप देख रहे हैं Prime News24. खबर उत्तर प्रदेश से है, जहां जनपद अमरोहा के थाना क्षेत्र गजरौला के मोहल्ला मछली मंडी में बीते दिनों में हुई महिला की मौत का पुलिस ने आज खुलासा कर दिया। आखिर पुलिस का शक सही निकला, मृतका हीना का पति ही निकला उसका कातिल। आपको बता दें कि जनपद अमरोहा के थाना क्षेत्र गजरौला के मोहल्ला अलीपुर मछली मंडी में बीते दिनों महिला का शव संदिग्ध अवस्था में पड़ा मिला, जिसकी शिनाख्त हीना के रूप में की गई थी। पुलिस अधीक्षक अमरोहा डॉक्टर विपिन ताड़ा द्वारा घटना के शीघ्र अनावरण प्रभारी निरीक्षण गजरौला को निर्देशित किया गया। विवेचना के दौरान अभियुक्त सलमान पुत्र एहसान निवासी मोहल्ला नाईपुरा थाना गजरौला जनपद अमरोहा को प्रकाश में लाया गया और कल दिनांक 1 फरवरी 2020 को क्षेत्र अधिकारी धनौरा श्रीमती मोनिका यादव के पर्यवेक्षण में थाना गजरौला पुलिस द्वारा अभियुक्त सलमान को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने अभियुक्त सलमान से महिला की हत्या की जानकारी लेते हुए बताया कि अभियुक्त सलमान ने मृतका से निकाह किया था और पिछले सात आठ महीने से दोनों के बीच आपसी मतभेद के कारण झगड़ा चल रहा था। दिनांक 27 जनवरी 2020 को अभियुक्त सलमान अपने ममेरे भाई के साथ मोहल्ला मछली मंडी में मृतका के किराए के मकान पर बातचीत करने गए थे, जहां इनमें झगड़ा हो गया था। इस दौरान अभियुक्त सलमान ने अपने ममेरे भाई के साथ मिलकर कमरे में रखा छोटा गैस सिलेंडर मृतका के सर पर वार कर गंभीर रूप से घायल कर दिया, जिससे उनकी मृत्यु हो गई। अभियुक्त की निशानदेही पर घटना में प्रयुक्त सिलेंडर बरामद किया गया और गिरफ्तार अभियुक्त के विरुद्ध अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
क्या है पूरा मामला?
अमरोहा जनपद के गजरौला थाना क्षेत्र में उनतीस तारीख को एक महिला की उसके घर में हत्या कर दी गई थी। इस संबंध में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया था। पता लगा कि उसका पति सलमान, जिससे सात आठ महीने पहले उसका निकाह हुआ था, उससे कुछ आपसी मतभेद चल रहे थे और सलमान ने अपने ममेरे भाई के साथ मिलकर इसी मतभेद के चलते उसकी हत्या कर दी।
सर क्या बरामद हुआ?
सर क्या बरामद हुआ है इस
हत्या में जो छोटा गैस सिलेंडर था उसी से हत्या करना बताया गया है, वो बरामद कर लिया गया है।
अभी एक आरोपी सर दूसरा आरोपी का है।
शीघ्र ही उसकी भी गिरफ्तारी हो जाएगी।
ठीक।
न्यूज़ 24 के लिए अमरोहा से कविंदर सिंह की रिपोर्ट।